टेकनिकल ट्रॉइंग में आप लोग का स्वागत है आज हम लोग यह सम कर रहे हैं सबसे पहले एक्सिस लाइंड बना देंगे और बाद में पॉइंट ए से रेडियस 35 बनाएंगे डामिटर 70 जो है न वो बनाएंगे हमेशा दरखो पहले हमेशा एक्सिस एंड सर्कल पहले ब उसके बाद नीचे जो हंड्रेड नीचे जाना है और रेडियस 25 बनाना है देखो पॉइंट भी और वहां से रेडियस 25 बनाना है उसके बाद हमें external arc बनाना है, radius 30 का, देखो, वो जो radius 30 वो external arc है, तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए point B से हम लोग कट करेंगे 25 plus 30, 55, और point A से कट करेंगे, radius 35 plus 30, देखे, तो A से 65 कट किया, जहां पर भी मिला, वहां से हम लोग radius 30 करेंगे, तो इस प्रकार से हमें external radius मिल गया, अभी हमें internal radius बनाना है, 100 mm, तो उसके लिए A से कितना कट करना पड़ेगा, 100 minus 35, और B से कट करना पड़ेगा, 100 minus 25, 75, देखो, जहां पर भी मिला, वहां से हम लोग radius 100 बनाएंगे, तो इस प्रकार से हमारा इसम हो गया, तो आशा करता हूँ कि आपको इसम समझ में होगा, अगला सम लेकि मैं जल्दी लाटूगा, तब तक के लिए धन्यवाद, तक के लिएरा one more water 200 में मिला यहां जल्दी लाटूगा, तो आशा करता हुआ जल्दी लाटूगा,